शिवसेना नेता और सांसद संजय राउत इन दिनों मुंबई के आर्थर रोड जेल में हैं। पात्रा चौल मामले में संजय राउत 22 अगस्त तक जेल में रहेंगे। अदालत ने उन्हें दवाई और घर का खाना देने की भी इजाजत दी है। जेल में राउत से मिलने के लिए बाहरी लोगों को पहले अनुमति लेनी होगी। जेल के अंदर से ही मुखपत्र सामना के लिए Article लिख रहे थे, जिस पर बवाल हुआ। आज हम इस रिपोर्ट में बताएंगे कि राउत को कौन सा कैदी नंबर मिला है और जेल में उनकी डेली रुटीन क्या रहती है। दरअसल 1034 करोड़ के पत्रा चौल घोटाले के मामले में आरोपी संजय राउत न्यायिक हिरासत में है। फिलहाल राउत को कैदी नंबर 8959 के तौर पर पहचानने जा रहे हैं। संजय राउत जेल में रहकर ज्यादातर वक्त अध्ययन और लेखन में मशगूल रहते हैं। उन्हें किसी भी तरह का वीआईपी ट्रीटमेंट नहीं दिया गया है। संजय राउत को वही सुविधाएं मिल रही हैं जो अन्य कैदियों को सामान्य नियमों के तहत उपलब्ध करवाई जाती है। राउत को लिखने के लिए पेन और रजिस्टर दिए गए हैं, लेकिन वो जेल में लिख रहे हैं, वो जेल से बाहर न जाएं, इसका ध्यान जेल प्रशासन अच्छी तरह से रख रहे हैं। लिखने के अलावा वो खबरें पढ़ते हैं। बाकी कैदियों की तरह ही उनकी दिनचर्या भी नियमों से बंधी हुई है। आपको बता दें कि कोर्ट ने संजय राउत को घर का खाना और दवाइयां लेने की इजाजत दी हुई है। इसके अलावा अन्य कैदियों से कोई अलग ट्रीटमेंट नहीं दिया जा रहा। संजय राउत एकांत में बैठकर अपना ज्यादातर समय अध्ययन और लेखन में बिताते हैं। सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक वो ज्यादातर समय खामोश रहते हैं और बातचीत कम करते हैं। जेल में उनसे जितना पूछा जाता है वो उतना ही बोलते हैं या जवाब देते हैं। पिछले रविवार को संजय राउत का सामना में लेख रोक टोक के नाम से छपा था, जिसमें राज ठाकरे की पार्टी एमएनएस ने सवाल उठाए थे। इस लेख के बाद राजनीति गलियारों में चर्चाएं तेज हो गई थी। इस पर कानूनी कार्रवाई करते हुए प्रशासन ने सख्ती बढ़ा दी थी। तब से उनका लिखना जेल के अंदर ही सीमित रहे। ये किसी भी माध्यम से जेल की दीवारों के बाहर ना जाए, इसका ख्याल जेल प्रशासन अच्छी तरह से रख रहा है। हाल के दिनों में आर्थर रोड जेल में बंद शिवसेना नेता और सांसद संजय राउत से मिलने के लिए एक सांसद और दो विधायक पहुंचे थे, लेकिन जेल प्रशासन ने उन्हें मिलने से रोक दिया। जेल प्रशासन ने कहा कि पात्रा चौल मामले में गिरफ्तार आरोपी संजय राउत से मिलने के लिए कोर्ट के आदेश या अनुमति के बिना मिलने नहीं दिया जाएगा। आर्थर रोड जेल प्रशासन का कहना था कि अगर संजय राउत के घर से कोई मिलने के लिए आया होता तो हम उन्हें मना नहीं करते, लेकिन बाहर का कोई भी व्यक्ति उनसे मिलना चाहता है तो उसे कोर्ट की अनुमति लेनी होगी। आर्थर रोड जेल के सूत्रों ने बताया कि जेल के नियमों के मुताबिक सिर्फ आरोपी के अपने रिश्तेदार ही उनसे मिल सकते हैं, इसलिए उनके भाई और परिवार के सदस्यों को उनसे मिलने की ही अनुमति दी जाएगी। अगर कोई बाहरी व्यक्ति मिलना चाहता है तो उसे कोर्ट से अनुमति लेनी होगी। संजय राउत से एक सांसद और दो विधायक जेल में मिलने पहुंचे थे, लेकिन जेल प्रशासन ने उन्हें मिलने नहीं दिया। आपको बता दें कि राउत आर्थर रोड जेल में अपनी 14 दिनों की न्यायिक हिरासत का वक्त गुजार रहे हैं। 22 अगस्त तक उन्हें न्यायिक हिरासत में भेजा गया है।
31 जुलाई को ED अधिकारियों की एक टीम उनसे मुंबई के मुलुंड स्थित आवास पर पहुंची थी। पत्रा चौल घोटाले के मामले में उनसे साढ़े नौ घंटे तक पूछताछ के बाद उन्हें हिरासत में लिया गया। इसके बाद उन्हें ED के मुंबई कार्यालय में लाया गया। वहां रात साढ़े दस बजे तक पूछताछ हुई। इसके बाद देर रात यानी बारह बजकर तीस मिनट में उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया। इसके बाद स्पेशल कोर्ट ने उन्हें पहले अगस्त तक फिर 8 अगस्त तक ED कस्टडी में भेजा। इसके बाद उन्हें 22 अगस्त तक जुडिशियल कस्टडी में भेज दिया गया।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।
डाउनलोड करें Amar Ujala ऐप और पाएं खबरें लगातार।